अमेरिकी केंद्रीय बैंक ने बुधवार रात प्रमुख ब्याज दरों की घोषणा की है। यूएस FED ने उम्मीद के अनुसार ब्याज दर में ज़ीरो दशमलव सात पाँच फीसदी की बढ़ोतरी की है। यूएस FED ने लगातार तीसरी बार ब्याज दरों में ये बढ़ोतरी की है और इस तरह यूएस फेडरल रिजर्व बैंक अपनी ब्याज दरों को बढ़ाकर तीन से लेकर तीन दशमलव दो पाँच फीसदी की रेंज में ले आया है। साथ ही बैंक ने संकेत भी दिए हैं कि वे आने वाले बैठक में भी ब्याज दरों में बड़ी बढ़ोतरी कर सकता है। अमेरिकी केंद्रीय बैंक देश में महँगाई पर काबू पाने के लिए लगातार ब्याज दरों में बढ़ोतरी कर रहा है। गौरतलब है कि हाल के महीनों में अमेरिका में महँगाई 40 साल के उच्चतम स्तर पर चली गई है। केंद्रीय बैंक का अनुमान है कि वे ब्याज दरों को साल 2023 तक चार दशमलव छह फीसदी तक ले जा सकता है। अधिकारियों को उम्मीद है कि बेंचमार्क रेट साल के आखिर तक चार दशमलव चार फीसदी तक बढ़ाई जा सकती है और इसके बाद साल 2023 में इसे बढ़ाकर चार दशमलव छह फीसदी ले जाने का अनुमान है। दरअसल यूएस FED ने इस साल पांचवी बार अपनी बेंचमार्क शॉर्ट टर्म ब्याज दरों में बढ़ोतरी की है। आपको बता दें कि महँगाई को कंट्रोल करने के लिए केंद्रीय बैंक ब्याज दरों में बढ़ोतरी करते हैं। अमेरिकी केंद्रीय बैंक के बाद अब rbi भी ब्याज दरों में बढ़ोतरी कर सकता है। इसके बाद बैंक भी लोन पर ब्याज दरें बढ़ा देंगे और इसका सीधा सीधा नुकसान लोन लेने वालों को होगा। होम लोन, कार लोन और पर्सनल लोन सहित हर तरह के लोन पर ब्याज दरें बढ़ जाएँगी। जिन्होंने पहले से घर के लिए कर्ज ले रखा है, उन्हें ईएमआई में अधिक रकम चुकानी होगी। अब rbi भी दरें बढ़ा सकता है। rbi की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की बैठक 28 सितंबर से 30 सितंबर के बीच होने जा रही है। माना जा रहा है कि इस बैठक में rbi रेपो रेट जीरो दशमलव दो पाँच से जीरो दशमलव तीन पाँच फीसदी की बढ़ोतरी का फैसला ले सकता है। अगस्त 2022 के खुदरा महँगाई के आंकड़े rbi के सहनीय स्तर से काफी अधिक हैं। ऐसे में अब rbi पर रेपो रेट बढ़ाने का दबाव बढ़ गया है। बीते 5 अगस्त को rbi ने रेपो रेट को आधा फीसदी बढ़ाकर पाँच दशमलव चार जीरो फीसदी कर दिया था। रेपो रेट बढ़ी तो बैंक भी लोन पर ब्याज दरों को बढ़ा देंगे। वहीं ऐसे भी संकेत मिल रहे हैं कि सरकार rbi द्वारा ब्याज दरें बढ़ाने के पक्ष में नहीं है। उधर केंद्रीय बैंक महँगाई पर काबू पाने के लिए प्रमुख ब्याज दरों में बढ़ोतरी करते हैं। ताजा आंकड़ों के अनुसार भारत में अगस्त महीने में खुदरा महँगाई दर बढ़कर सात फीसदी पहुँच गई। इससे पहले जुलाई 2022 में ये छह दशमलव सात एक फीसदी थी। इस तरह महँगाई दर लगातार आठवें महीने rbi के सहनीय स्तर से अधिक रही है। उधर अमेरिका की बात करें तो वहाँ भी महँगाई दर उम्मीद से अधिक दर्ज की गई है। यूएस के सीपीआई डेटा के अनुसार मंथली सीपीआई अगस्त में आठ दशमलव तीन फीसदी की दर से बढ़ी है। यूएस में जून महीने में महँगाई 40 वर्षों में सबसे अधिक नौ दशमलव एक फीसदी दर्ज की गई।
Economy में demand और सप्लाई के बीच बैलेंस बनाना काफ़ी ज़रूरी होता है। जब demand अधिक हो और सप्लाई कम रह जाए तो महंगाई बढ़ाने, बढ़ने लगती है। Demand बढ़ने के पीछे एक कारण लिक्विडिटी का अधिक होना भी है। जब लोगों के पास अधिक मात्रा में पैसा होगा तो वो ज़्यादा खर्च करेंगे और demand बढ़ेगी। एक अच्छी demand जीडीपी ग्रोथ के लिए बढ़िया होती है, लेकिन जब महंगाई काफ़ी अधिक हो जाती है तो केंद्रीय बैंक बाजार से लिक्विडिटी को कम करने की कोशिश करते हैं। केंद्रीय बैंक प्रमुख ब्याज दरों में इजाफा कर देते हैं और इसके बाद बैंकों को भी लोन पर दरें बढ़ानी पड़ती हैं। बढ़ी हुई ब्याज दरों के चलते ग्राहक लोन लेना कम करते हैं और इससे बाजार में लिक्विडिटी कम हो जाती है और महंगाई पर काबू पाया जाता है। Bureau report, market times TV.